Hello guys, welcome back to my channel. तो मैंने स्टार्ट किया है A to Z letter से स्टार्ट होने वाली recipe. तो ये मेरा आज का लेटर है आई। तो आई से मैं बना रही हूँ Idla. तो चलो बिना टाइम वेस्ट के recipe स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल ले लेना है, उसमें डाल देना है rawa, उसमें डाल देंगे थोड़ा सा dahi, पानी डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। और पानी की रिक्वायरमेंट होगी तो पानी ऐड करते जाना। तो देख सकते हो बैटर मेरा अच्छे से बनकर रेडी हो गया है। तो अभी मैं इसको ढक्कन लगाकर पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख दूंगी। तो यहाँ पे मैंने खमन की प्लेट ले ली है, उसमें डाल देना है ऑयल और ऑयल डाल के अच्छे से इसको स्प्रेड कर देना है। मतलब प्लेट को ऑयल से एकदम अच्छे से ग्रीस कर लेना है, ठीक है। पंद्रह मिनट हो गई है। इसके बाद इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और eno डाल देंगे एक पैकेट और थोड़ा सा पानी डाल देंगे eno के ऊपर ताकि eno एकदम अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना और ये वाली प्रोसेस फटाफट करनी है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे जो प्लेट को ऑयल लगा के ग्रीस कर दिया था उसमें सारा बैटर डाल देना है और दो से तीन बार इस तरह से टैप कर लेना है। यहाँ पर मैंने स्टीमर को गर्म होने रख दिया था, तो इसमें ये प्लेट डाल देनी है और ढक्कन लगाकर पंद्रह मिनट के लिए पका लेंगे। पंद्रह मिनट हो गई गाइस। तो एक बार मैं चेक कर देती हूँ। तो इस तरह से चाकू डाल देना है। चाकू एकदम अच्छे से क्लियर है, देख सो कुछ चिपक नहीं रहा है, इसका मतलब Idla बनकर तैयार हो गया है। तो ये प्लेट को एकदम अच्छे से ठंडा कर लो और फिर इसको इस तरह से कट लगा लेना है। छोटे छोटे पीसेस में ही कट करना। और ये वाली recipe एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो देख सकते हो मैंने इसको एकदम अच्छे से कट कर लिया है। मैं आपको एक Idla नज़दीक से दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छा बना है। तो देख सकते हो गाइस कितना अच्छा, कितना सॉफ्ट और कितना मस्त बना है और जालीदार भी बना है, है ना। तो इस तरह से आप भी एक बार recipe ये ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ही पसंद आएगी और बहुत ही जल्दी से भी बन जाती है। तो चलो बिना टाइम वेस्ट के Idla को तड़का दे देते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑयल ले लिया और ऑयल को एकदम अच्छे से गर्म कर लिया है। तो इसके बाद इसमें डाल देना है जीरा, साथ में डाल देंगे rai और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ ग्रीन मिर्ची। तो मैंने ग्रीन मिर्ची को इस तरह से लंबे लंबे और पीसेस में कट कर लिया। ग्रीन मिर्ची डालने के बाद इसमें थोड़ा सा तेल डाल देना, इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा Idla में। इन सबको डाल के एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर चम्मच की हेल्प से इस तरह से इसको Idla के ऊपर इस तरह से स्प्रेड कर देना है। सब जगह से, सब जगह पे एकदम अच्छे से इस, इस तरह से स्प्रेड कर देना है, ठीक है। देख सकते हो गाइस जिस तरह से मैं करी उसी तरह आपको भी कर लेना है। तो देख सकते हो ये हमारा Idla बनकर तैयार भी हो गया है। कितना जल्दी बना और कितना अच्छा भी बना है। तो इस तरह से आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना ये वाली recipe. और recipe अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। और ऐसी ही recipe वीडियो के लिए मुझे फॉलो करिए। तो कल मेरा लेटर है जे, तो जे से मैं कौन सी recipe बनाऊँ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना गाइस, ठीक है। तो ये देख सकते हो Idla हमारा बनकर तैयार भी हो गया है। तो मैंने इसको सुबह में मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में बनाया था, मुझे बहुत ही पसंद आया और मेरे घर पे सब लोगों को भी ये वाला बहुत ही पसंद आया। तो इस तरह से आप भी मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में Idla ki recipe ट्राई कर सकते हो, बहुत ही जल्दी से भी बन जाए और बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगी। उनके टिफ़िन में ये Idla ki recipe दोगी तो वो पूरा टिफ़िन खा के ही आएंगे। Thank you.